23 नमर, हमें integral निकालना है, sin cube x minus का cos cube x और y में है, sin square x इंटु में cos square x, अलग-अलग divide कर देते हैं, integral हो, sin cube x और y में यहाँ पर sin square x cos square x और minus, cos cube x और y में है नीचे, sin square x cos square x, चलिए अब इसके बाद देखें, यहाँ sin square x, sin square x, sin square x और y में यहाँ cos वाला कर जाएगा, तो देखिए, ऊपर x sin और y में यहाँ नीचे cos है, तो 10 हो जाएगा, और 1 cos उपर लेके जाएगा, तो 6 x, 10 x और minus, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ sin 1 है, उपर जाएगा, cos 1 हो हो जाएगा, है ना जी, दोनों का इंटेग्रल लिखा जेते हैं, तो इसका होता है आपका सेक x, और इसका होता है, माइनस का cos 1 x, ठीक है, और plus c, यहाँ कि माइनस में प्लस सेक x, और plus का cos 1 x, प्लस का c, यह आपका answer हो जाएगा, समझ गए, नेक्स देखते हैं,